अनाया अपने कमरे में लेटे हुए एक वीडियो देख रही थी, जिसमें एक सनसनी केस के बारे में बताया जा रहा था। तभी उसे उसकी दोस्त तृप्ति का कॉल आता है, जो कहती है, अनाया कुछ सोचा तूने? बॉस ने जल्दी कोई न्यूज़ ढूँढने को कहा है, वरना हमें एजेंसी से निकाल देंगे। सौरभ और प्रताप भी बड़े टेंशन में हैं, पता नहीं क्या होने वाला है। अनाया ने कहा, मुझे एक केस मिला है और मुझे लगता है कि हम इस केस की सच्चाई अगर सामने ले आए तो हमें अच्छा प्रॉफिट होगा। इस बारे में मैं कल तुम्हें बताऊंगी। तुम तीनों मुझे कल पास वाले रेस्टोरेंट में मिलो। ये कहकर उसने कॉल कट कर दिया। फिर अगले दिन अनाया, तृप्ति, सौरभ और प्रताप एक रेस्टोरेंट में मिले। तृप्ति ने अनाया को केस के बारे में पूछा तो अनाया ने बताया कि उनके शहर से करीब 500 किलोमीटर दूर एक घना जंगल है, जहां आसपास कुछ कबीले वाले रहते हैं और उनका मानना है कि उस जंगल में कुछ ऐसी चीज़ या ऐसा जानवर है जिसकी डरावनी आवाज़ पूरे जंगल में गूंजती रहती है। उस जंगल में जो लोग गए थे उन्होंने वहां किसी के पैरों के बड़े बड़े निशान देखे और उनका मानना है कि वहां कोई राक्षस या दानव रहता है। चार या पाँच साल पहले सात आठ फॉरेस्ट ऑफिसर ने वहां जाने की हिम्मत की, लेकिन उनमें से एक भी जिंदा वापस नहीं आया। उस हादसे के बाद से किसी ने भी उस जंगल में जाने की हिम्मत नहीं की और ना ही कोई न्यूज़ एजेंसी उस चीज़ को कवर कर पाई। अनाया की बात सुनकर सब लोग थोड़ा डर गए थे। सौरभ ने कहा कि ऐसे में उनका वहां जाना सही नहीं है, लेकिन अनाया ने कहा कि अगर वो लोग उस जंगल में छुपे रहस्य को सामने लाते हैं तो उनकी बहुत तरक्की होगी। उसकी बात सबने मान ली, क्योंकि जॉब भी बचाना ज़रूरी था। फिर ठीक एक हफ्ते बाद वो लोग उस जंगल की तरफ जाने के लिए निकल गए। उन्होंने फॉरेस्ट ऑफिसर से पहले इसकी परमिशन ली और फिर सारा ज़रूरी सामान लेकर निकल पड़े। वो लोग आधे रास्ते ही पहुँचे थे और तब तक अंधेरा छा चुका था। रात के उस घने अंधेरे में सिर्फ वही लोग उस सुनसान रास्ते में जाते हुए दिखाई दे रहे थे। सौरभ गाड़ी चला रहा था, जबकि बाकी लोग सब सो चुके थे। करीब तीन से चार घंटे के बाद वो लोग उस जंगली इलाके में आ गए और जैसे ही उन्होंने उस सीमा पर कदम रखा, अचानक उस इलाके में एक भयानक आवाज़ गूंजी। वो भयानक आवाज़ सुनते ही सौरभ ने ब्रेक लगा दिया और बाकी सब उठ गए। पहले तो सबने एक दूसरे की शक्ल देखी और फिर कार से उतरे। उन्होंने आसपास देखा, लेकिन आगे पीछे ऊंचे ऊंचे पेड़ों के अलावा और कुछ नज़र नहीं आ रहा था। प्रताप ने कहा, ये आवाज़ ये आवाज़ तो किसी जानवर की लगती है। कहीं यही तो नहीं जिसकी वजह से आसपास आतंक मचा हुआ है।
अनाया ने कहा कि अगर ऐसा है तो वो अपने मंजिल के बहुत करीब है। सब लोगों ने कार से सारा सामान निकाला और जंगल की ओर जाने लगे। वो जंगल बहुत घना था, कुछ ऐसा जैसे पैर रखने के लिए जगह ही नहीं थी। पेड़ों और झाड़ियों से होते हुए वो सभी घने जंगल के अंदर चले जा रहे थे। वहाँ कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही थी, जिससे चारों को थोड़ा डर लग रहा था। जैसे तैसे करके वो लोग कुछ खुली जगह में पहुँचे और सबसे पहले उन्होंने आग जलाई ताकि जानवर उन पर हमला ना करे। फिर उन्होंने एक बड़ा टेंट लगाया जिसमें चारों आराम से सो सकते थे। रिकॉर्डिंग के लिए पहले तो प्रताप ने आसपास कैमरा लगा दिया और न्यूज़ के लिए कुछ चारों ने शूटिंग कर ली। फिर सब लोग शांति से आग के सामने बैठ गए और बातें करने लगे। इतने में ही सौरभ ने कहा कि उसे वॉशरूम जाना है, इसलिए वो टेंट वाली जगह से कुछ दूर झाड़ियों में चला गया। अब वहाँ इतना अंधेरा था कि पता ही नहीं चल रहा था कि आगे पीछे क्या है, तो वो अपना काम करने लगा। तभी उसे कुछ अजीब सी आवाज़ आने लगी। वो सुनकर सौरभ इधर उधर देखने लगा, लेकिन उसे कुछ समझ ही नहीं आया कि वो आवाज़ कहाँ से आ रही थी। जैसे ही वो वापस जाने के लिए मुड़ा, वैसे ही उसने अपने पीछे एक पेड़ को हिलते हुए देखा। वो डर के पीछे हटा और ऊपर की ओर देखने लगा। तभी उसने जो देखा वो देखकर उसके सोचने समझने की ताकत ही मानो ख़त्म हो गई। वो कोई विशाल शरीर का दानव था जो बिल्कुल एक सूखे पेड़ की तरह दिखाई दे रहा था। उसका चेहरा एक हिरन जैसा था और आंखें बिल्कुल लाल थी। उसका बाकी का शरीर इंसानों की तरह था, लेकिन कुछ झुका हुआ और हाथ इतने लंबे थे कि धरती को छू रहे थे। सौरभ इतना डर गया कि उसके मुंह से मदद के लिए आवाज़ भी नहीं निकल पा रही थी। वो बिल्कुल सुन्न सा पड़ गया था। वो दानव सौरभ की तरफ बढ़ने लगा और फिर उसने इतनी जोर की चीख निकाली जिससे जंगल वापस से गूंजने लगा। वो आवाज़ सुनकर प्रताप, तृप्ति, अनाया भी कांप गए और उन्हें सौरभ की चिंता होने लगी। प्रताप ने कहा, ये वही आवाज़ है, कहीं सौरभ खतरे में तो नहीं? वो तो मसाल भी लेकर नहीं गया, हमें जाकर देखना होगा। ये कहकर तीनों ने एक एक मसाल उठाई और सौरभ को आवाज़ देते हुए आसपास ढूंढने लगे। इधर सौरभ अभी भी उस दानव को देखे जा रहा था। वो दानव अपने रास्ते में आने वाले छोटे पेड़ पौधों को कुचलते हुए सौरभ की तरफ बढ़ रहा था और तब जाकर सौरभ को भागने का विचार आया। लेकिन जैसे ही उसने जल्दी में भागने की कोशिश की, अचानक उसका पैर किसी में फंस गया और वो गिर पड़ा। वो जोर से चिल्लाया और मदद के लिए अपने दोस्तों को आवाज़ देने लगा। उसकी आवाज़ सुनकर तीनों दोस्त उस आवाज़ का पीछा करने लगे। सौरभ गिरने के बाद वापस उठकर भागने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था और तभी उस दानव ने उसके पैर पकड़ के खींचे।
सौरभ जोर से चीखा, लेकिन तभी उस दानव ने उसकी मुंडी उखाड़ कर फेंक दी और उसके बाकी के शरीर के चिथड़े चिथड़े कर दिए। फिर उसका मांस खाने लगा। जब तक तीनों दोस्त उस जगह तक पहुँचे, तब तक उस जगह पर शांति छा चुकी थी। ना तो वहाँ कोई दानव था और ना ही सौरभ, क्योंकि उन लोगों को मिली तो सिर्फ सौरभ के शरीर के कुछ बचे हुए टुकड़े और अलग से पड़ी हुई उसकी मुंडी। उसकी इतनी घिनौनी हालत देखकर तीनों का दिल दहल गया। दोनों लड़कियां चीखी। प्रताप की भी रोंगटे खड़े हो गए थे। अब तो सौरभ की ऐसी हालत भी नहीं थी कि उसके शरीर को घर ले जाया जा सके। तीनों उसे छोड़कर बस वापस भागे ताकि उस भयानक जंगल को छोड़कर निकल सके। लेकिन जब प्रताप ने कैमरे को निकाला तो उसने उसमें कुछ नोटिस किया। कैमरे में कुछ तस्वीरें कैप्चर हुई थी, जिसे देखकर उसके होश उड़ गए थे। उसने देखा कि उस पिक्चर में एक बड़ा सा विशाल दानव है जो दिखने में सूखे पेड़ जैसा लगता है, लेकिन उसका सर हिरन जैसा है और बाकी का शरीर इंसानों जैसा। उसने वो पिक्चर अनाया और तृप्ति को भी दिखाया, जिसे देखकर उनके भी होश उड़ गए। अनाया ने कहा कि वो इन तस्वीरों को लोगों के सामने ला सकते हैं ताकि दोबारा कोई इस जंगल में कदम न रखे और किसी की भी जान न जाए। प्रताप ने उसी समय उन तस्वीरों को इंटरनेट पर अपलोड करके उस दानव के बारे में जानने की कोशिश की और तब उन्हें पता चला कि उस भयानक राक्षस को वेंडिगो कहते हैं, जिसमें अपार शक्ति होती है। ये एक दुष्ट आत्मा है जो सामने खड़े शिकार को कभी नहीं छोड़ता है। इंसानी मांस उसे बहुत ज़्यादा पसंद है और वो कुछ ही सेकंड में अपने शिकार को कंकाल में बदलने की ताकत रखता है। तीनों इतना घबरा गए कि मानो उनका दिल ही बाहर आ जाएगा। इसलिए तीनों ने बिना वक्त गवाए सारा सामान पैक किया और एक एक मसाल लेकर जल्दी वहाँ से भागने लगे। लेकिन तभी उन्हें वापस वेंडिगो की आवाज़ सुनाई दी। वो आवाज़ आसपास से ही आ रही थी, इसलिए वो लोग डर के मारे झाड़ियों के बीच में ही छुप गए और देखने लगे कि वेंडिगो कहाँ से आता है। तभी उन्होंने कुछ सुना। इस आवाज़ को सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे धरती ही हिल रही हो। सबके पसीने छूट गए थे। उसी वक्त झाड़ियों के बीच में फंसे तीनों दोस्तों की नज़रों के सामने वेंडिगो आ खड़ा हुआ, जो उन्हीं तीनों को घूर रहा था। उनके हाथ में जो मसाल था उसकी रोशनी के कारण ही तीनों उसकी नज़र में आ गए। तीनों की आंखें बाहर आ गई और सांसें जैसे अटक ही गई हो। लेकिन प्रताप ने तभी अनाया का हाथ पकड़ा और तृप्ति को भी तेज भागने को कहा। फिर तीनों न जाने जंगल के किस दिशा में भागने लगे। पीछे पीछे वेंडिगो के कदमों की आवाज़ सुनाई दे रही थी और वो बहुत पास भी था।
भागते भागते अचानक तृप्ति का पैर किसी चीज़ में फंस गया और वो मुंह के बल गिर गई। प्रताप और अनाया भागते हुए रुके और उन्होंने मसाल की रोशनी में देखा कि आसपास कितने सारे कंकाल पड़े हुए थे और उसी के कारण तृप्ति गिर पड़ी। लेकिन इससे पहले कि वो दोनों तृप्ति की मदद कर पाते, वेंडिगो ने जोर की दहाड़ लगाई और तृप्ति का सर पकड़ के उसे ज़मीन पर जोर जोर से पटकने लगा, जिससे सर फटने के कारण उसकी तुरंत मौत हो गई। फिर अनाया और प्रताप के सामने ही उसने तृप्ति का खाल नोच नोच कर निकाल दिया। उसके हाथ में तृप्ति के शरीर की अतड़ियाँ थी, जिसे वो बड़े चाव से खाने लगा और उसका भी सिर्फ कंकाल ही रह गया। अनाया और प्रताप उस घिनौने मंजर को देखकर अपने होश खो बैठे। अनाया चीख पड़ी, लेकिन तभी प्रताप उसका हाथ पकड़कर भागने लगा। भागते भागते दोनों न जाने जंगल के किस हिस्से में गुम हो गए। अब वेंडिगो की आवाज़ भी नहीं सुनाई दे रही थी, लेकिन उनको समझ भी नहीं आ रहा था कि अब उस जंगल से बाहर कैसे निकला जाए। दोनों एक जगह पर बैठ गए क्योंकि दोनों बहुत थक गए थे। उनके पास अब उनका सामान भी नहीं था। न जाने भागते हुए उन्होंने सारा सामान कहाँ छोड़ दिया। दोनों शांति से बैठकर बाहर निकलने के बारे में सोच रहे थे, लेकिन ये शांति पल भर की थी, क्योंकि उसी समय अनाया को विंडिगो की लाल चमकती हुई आंखें दिखाई दी। अनाया डर के उठ गई और अचानक वहां से भागने लगी। प्रताप को समझ नहीं आया कि वो अचानक क्यों भाग रही है, लेकिन जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसे विंडिगो नजर आया और वो भी अनाया के पीछे भागने लगा। अनाया के हाथ से मसाल गिर गई और उसे दोबारा उठाने का समय नहीं मिला। फिर दोनों भागते हुए एक ऐसी जगह पहुंच गए जहां पर एक कॉटेज बना हुआ था। उसे देखकर दोनों को थोड़ा अच्छा महसूस हुआ और दोनों उसके अंदर चले गए। वो कॉटेज फॉरेस्ट ऑफिसर के लिए बनाया गया था, लेकिन जब कुछ ऑफिसर्स की जंगल में जान गई तो उसके बाद कोई भी ऑफिसर यहाँ नहीं रहना चाहता था, इसलिए पिछले चार पाँच सालों से वो खाली ही था। उसके चारों ओर तारे लगी थी ताकि कोई जंगली जानवर कॉटेज के पास ना आए, लेकिन विंडिगो को कौन ही रोक सकता था। कॉटेज में जाने के बाद दोनों ने दरवाज़ा अच्छे से लॉक कर दिया और वहीं कुछ हथियार ढूंढने लगे जिससे वक्त आने पर विंडिगो से बचा जा सके। और तभी एक सेल्व में प्रताप को कुछ बंदूकें मिली, लेकिन उसमें से एक बंदूक में ही गोली थी और वो भी दो तीन ही।
लेकिन प्रताप को लगा कि उससे विंडिगो को मारा जा सकता है, इसलिए उसने वो बंदूक अपने पास रख ली। फिर दोनों एक कोने में चुपचाप बैठकर साँसें लेने लगे, जो न जाने कितने समय से अटकी पड़ी थी। बाहर बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ था। एक डेढ़ घंटे दोनों शांति से वहाँ बैठे रहे और फिर कब उनको नींद आ गई पता ही नहीं चला। कुछ ही देर हुए थे उन्हें सोए हुए कि तभी बाहर से कुछ आवाज़ें आने लगी। वो आवाज़ सुनकर दोनों की नींद खुल गई। प्रताप ने खिड़की से बाहर झांक कर देखा तो उसे कुछ पेड़ नीचे गिरते हुए नजर आए। फिर वो आदमखोर वेंडिगो नजर आया जो कॉटेज की तरफ ही बढ़ रहा था। प्रताप ने अनाया से कहा, अनाया यहाँ से निकलना होगा, वो कॉटेज को भी बर्बाद कर देगा। अनाया और प्रताप वहाँ से निकलने ही वाले थे, लेकिन बाहर ही वो वेंडिगो आ खड़ा हुआ, इसलिए वो बाहर नहीं जा सके। वेंडिगो गुर्रा रहा था। फिर उसकी नज़र कॉटेज पर पड़ी और उसने एक जोरदार वार से ही कॉटेज की एक तरफ की दीवार तोड़ दी। प्रताप और अनाया चिल्लाए, फिर उन्हें इधर उधर भागने का रास्ता ही नहीं दिखा। वेंडिगो अनाया को देखने लगा और वो उसे पकड़ने ही वाला था कि तभी प्रताप उसके सामने आ गया और जो बंदूक उसने रखी थी उससे विंडिगो को शूट करने लगा, लेकिन वेंडिगो पर उसका कोई असर नहीं हुआ। उसने देखा कि वो गोलियां विंडिगो के विशाल शरीर से आर पार चली जा रही थी और अब प्रताप की सारी गोलियां भी खत्म हो चुकी थी। उसने वेंडिगो पर वार किया और इस वजह से आदमखोर वेंडिगो को और ज़्यादा गुस्सा आया और उसने ज़ोर से दहाड़ लगाई। जंगल के उस राक्षस का पारा और ऊपर चढ़ गया था, इसलिए वो और अजीब हरकतें करने लगा था। प्रताप और अनाया डर के मारे कांप रहे थे, क्योंकि अगले ही पल क्या होने वाला था इसका अंदाज़ा लगा लिया था उन्होंने। फिर प्रताप ने एक टूटी हुई लकड़ी उठाई जो आगे से बिल्कुल नुकीली थी, और जब वेंडिगो ने वापस उन पर हमला करना चाहा तो प्रताप ने उसकी एक आंख में लकड़ी घुसा दी। वेंडिगो दर्द के मारे कहरने लगा और वो मौका देखकर अनाया और प्रताप वहां से भाग गए। पर वेंडिगो ज़्यादा देर तक रुका नहीं, वो उस दर्द में भी उनके पीछे तेज़ी से भाग रहा था। फिर भागते हुए अनाया प्रताप से पीछे रह गई और प्रताप ने ये ध्यान नहीं दिया और आगे भागता गया। अनाया भागते हुए थक गई और घुटनों के बल बैठ गई। उसने पीछे से विंडिगो की आवाज़ सुनी तो वो एक पेड़ के पीछे तुरंत जाकर छिप गई। दूसरी तरफ जब प्रताप को एहसास हुआ कि अनाया पीछे रह गई है तो उसे समझ नहीं आया कि वो क्या करे।
उसे अपनी जान भी बचानी थी, लेकिन वो अनाया को छोड़ना भी नहीं चाहता था। इसलिए वो वापस धीरे धीरे ज़्यादा आवाज़ किए बिना अनाया को ढूँढने लगा। अनाया चुपचाप झाड़ियों के बीच में छुपी हुई थी। तभी उसको वेंडिगो के पास आने की आवाज़ सुनाई दी और वो कांपने लगी। उसने झाड़ियों के बीच से झाँक कर देखा, वो दानव उसके बीस कदम की दूरी पर नजर आ रहा था। वो इधर उधर देख रहा था, लेकिन जब उसे आसपास प्रताप और अनाया नहीं नजर आए तो वो आगे बढ़ गया। अनाया को तब जाकर चैन की सांस आई। तभी उसे एक बात याद आई कि जानवरों को आग से डर लगता है। तो उसने कहा, हो सकता है कि वेंडिगो को भी आग से डर लगता हो, मुझे अभी आग जलानी होगी। उसने अपना पॉकेट चेक किया और किस्मत से उसी के पास माचिस की डिब्बी रखी हुई थी। वो तुरंत झाड़ियों के बीच से निकली और एक सूखी लकड़ी को ढूंढकर उसने आग जला ली। फिर वो प्रताप को ढूँढने लगी। करीब आधे घंटे तक वो एक दूसरे को ढूंढ रहे थे। प्रताप ने अनाया को आवाज़ दी, अनाया, अनाया तुम कहाँ हो? उसने एक दो बार आवाज़ दी पर उसे जवाब नहीं मिला। वो ज़्यादा चिल्ला भी नहीं सकता था क्योंकि इससे वेंडिगो आ सकता था। वो उस अंधेरे में अनाया को ढूंढ ही रहा था कि तभी थक कर एक पेड़ के सहारे खड़ा हो गया, लेकिन तभी उसे ऐसा लगा जैसे वो पेड़ हिल रहा हो। प्रताप के पसीने छूट गए। उसने ऊपर की ओर देखा, लेकिन उसका सामना आदमखोर वेंडिगो की लाल चमकती हुई आंखों से हुआ। प्रताप चिल्लाते हुए भागने लगा, लेकिन अब वो आदमखोर उसे कहाँ छोड़ने वाला था। उसने उसका पैर पकड़कर खींचा और कुछ ही सेकंड में उसने प्रताप के पैर को अलग-अलग दिशा में चीरकर उसके शरीर के बीच से दो टुकड़े कर दिए। वेंडिगो के हाथ में प्रताप के शरीर के दो टुकड़े थे, जिनसे खून की नदियां बह रही थी और अंदर के सारे ऑर्गन्स बाहर आ रहे थे। तभी अनाया की चीख सुनाई दी। वेंडिगो की नज़र उस पर गई। अनाया मसाल लेकर करीब दस कदम दूर खड़ी हुई थी और उसने जब वेंडिगो के हाथ में प्रताप की लाश की वो हालत देखी तो उसका दिल दहल गया। उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि दुनिया में ऐसा भी कोई चीज़ है जो इंसानों को इतनी घिनौनी तरीके से मार सकती है। अनाया वहाँ से भागने लगी और मदद के लिए पुकारने लगी, लेकिन इस घने जंगल में उसकी मदद करता भी कौन। वेंडिगो उसके पीछे पीछे आ रहा था और डर के मारे अनाया ठीक से भाग भी नहीं पा रही थी। वो बिना ये जाने कि वो किस दिशा में भाग रही है, वो बस भागती जा रही थी। तभी अचानक सामने से वेंडिगो आता हुआ दिखाई दिया और अनाया की सांसें जैसे अटक गई।
वो समझ ही नहीं पाई कि वेंडिगो सामने कहाँ से आ गया। वो फिर पीछे की तरफ भागने लगी, लेकिन भागते हुए उसके हाथ से वो मसाल छूट गई और सूखे पत्ते होने के कारण वहाँ आग फैल गई। अनाया ने देखा कि वेंडिगो अचानक आग को देखकर रुक गया और पीछे हटने लगा। तब अनाया को समझ में आया कि उस आग के जरिए से बचा जा सकता है। अनाया ने एक लकड़ी उठा ली जिसमें आग लगी थी और वो वहाँ से भागने लगी। वेंडिगो दूसरे रास्ते से होकर अनाया के पीछे जाने लगा। अनाया अब भी उसकी नज़रों से दूर थी, लेकिन फिर न जाने कैसे वो फिर से अनाया के सामने आ गया। अनाया आग की लकड़ी अपने आगे कर ली और वेंडिगो आगे नहीं बढ़ा। अनाया ने उसी आग से दोबारा आसपास आग लगा दी जो तेज़ी से फैलने लगी, इसलिए वेंडिगो को वापस वहां से पीछे हटना पड़ा। अनाया के पास अब उससे बचने का सही हथियार था, लेकिन उसे जंगल से बाहर निकलना था। लेकिन बाहर जाने का रास्ता ही नहीं मिल रहा था। उसे ये भी नहीं पता था कि वो किस हिस्से में है और जंगल के कितना अंदर आ गई है। लेकिन उसने फिर भी हार नहीं मानी और बाहर जाने का रास्ता ढूंढने लगी। रात के तीन बज गए थे। कुछ ही घंटों में दिन निकलने वाला था और तब उसे उम्मीद थी कि वो उस जंगल से निकल जाएगी। वो आगे बढ़ ही रही थी कि तभी उसे कुछ आवाज़ें सुनाई दी। वो आवाज़ सुनकर उसके रोंगटे खड़े हो गए। अब वेंडिगो के अलावा और भी जंगली जानवरों का खतरा था। अनाया को ऐसे में आगे बढ़ना सही नहीं लगा, इसलिए उसने सोचा कि वो एक पेड़ पर चढ़कर जंगली जानवरों से बच सकती है। तो वो एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करने लगी, पर मसाल के साथ ऊपर चढ़ा नहीं जा सकता था, इसलिए पहले उसने उसे बुझा दिया और लकड़ी को लेकर पेड़ पर चढ़ गई। किसी तरह वो बैलेंस बनाकर ऊपर बैठी हुई थी और थकान की वजह से कब उसे नींद आ गई पता ही नहीं चला। उसे जंगली जानवरों की आवाज़ सुनाई दे रही थी, जिससे उसकी हालत और ख़राब हो रही थी। फिर वेंडिगो की आवाज़ आई और फिर से अनाया के पसीने छूट गए। उसने जल्दी से अपनी पॉकेट से माचिस निकाली और जो लकड़ी लेकर ऊपर चढ़ी थी उसे जला दिया। वो इधर उधर देख रही थी, लेकिन उसे वेंडिगो नहीं दिखाई दिया। वो ऊपर ही बैठी रही। फिर दो घंटे बीत गए और दोबारा वेंडिगो नहीं दिखाई दिया। उसने सोचा कि शायद वो उस एरिया से निकल गया होगा। सुबह के पाँच बज गए थे, लेकिन घने जंगल में उजाला नहीं दिखाई दे रहा था, इसलिए अनाया नीचे आई और भागते हुए बाहर जाने का रास्ता ढूंढने लगी। करीब दो घंटे तक वो लगातार चलती रही और तब तक वहाँ उजाला भी दिखाई देने लगा था।
जिससे उसे बहुत राहत मिली थी। अब ना तो उसे वेंडिगो की आवाज़ आ रही थी और ना ही और जंगली जानवरों की, मानो वो रात के समय ही बाहर निकलते हो। अब अनाया को बस बाहर जाने का रास्ता ढूंढना था। वो बस चलती जा रही थी, चलती जा रही थी। करीब छः से सात घंटे के बाद उसे वो जगह मिली जहां उन्होंने टेंट लगाया था। वो खुश हो गई और उसे अब पता था कि बाहर जाने का रास्ता ज़्यादा दूर नहीं है, इसलिए वो भागी और आधे घंटे के बाद उसे सड़क दिखाई दी। वहाँ उसकी कार भी खड़ी थी। अनाया जल्दी कार में बैठी और तुरंत उस जगह से बाहर निकल गई। जाते हुए बस उसके आंखों में आंसू बह रहे थे, क्योंकि इस जंगल ने उससे उसके अच्छे दोस्त छीन लिए थे और ये गम जिंदगी भर उसके साथ ही रहा। उसके हाथ कुछ भी नहीं लगा, बल्कि वो अपने आप को कोसने लगी कि उसी की वजह से उसके दोस्तों की जान गई। तो दोस्तों, आज की कहानी यहीं समाप्त होती है। कहानी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं इसी के साथ एक और खौफनाक कहानियों में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।